अरे बच्चों, नमस्कार। कल हमने अपने हिंदी विषय में भाषा माधुरी किताब में से पाठ नंबर नौ को पढ़ा था। मुझे उम्मीद है कि आप सभी बच्चों ने घर पे उस पाठ को पढ़कर देखा होगा। इस पाठ में बेटा हमारे कुछ नए शब्द भी आए थे, जैसे कि रेलगाड़ी, देहरादून, लालटेन, गणेश, सवेरा, हवेली। आपने इन शब्दों के का भी अच्छे से अभ्यास कर लिया होगा। ये जो हमारा पाठ था बेटा, ए मात्रा से संबंधित था। जब आपने इस लेसन को अगर पढ़ने का अभ्यास किया है, रीडिंग प्रैक्टिस की है, तो अब आपको ए मात्रा के शब्दों को पढ़ने की प्रैक्टिस अच्छे से हो गई होगी। ठीक है बेटा, आज हम इस पाठ के पीछे जो इसका अभ्यास कार्य दिया हुआ है उसको करेंगे। तो चलिए हम इसका नेक्स्ट पेज देखते हैं। हाँ जी बेटा, ये है पेज नंबर 21 के ऊपर इस पाठ का अभ्यास कार्य। सबसे पहले आप इस पेज के ऊपर आज की डेट लिख लेंगे। हेडिंग नंबर वन है मौखिक उत्तर दीजिए। मौखिक उत्तर दीजिए मतलब कि आपने प्रश्नों के उत्तर बोलकर देने हैं, आपने इनको कॉपी के ऊपर लिखना नहीं है। ये जो प्रश्न उत्तर हैं बेटा, ये आपकी स्पीकिंग स्किल के लिए हैं। ओके, तो आपने इनकी बोलकर ही प्रैक्टिस करनी है। आपके पेरेंट्स को मेरी रिक्वेस्ट है कि वो आपको प्रश्न बोले और आपसे फिर इसके उत्तर सुने। ठीक है, देखिए मैं एक बार इसका आपको अभ्यास करवा रही हूँ। रमेश और रेखा किसके घर गए? रमेश और रेखा किसके घर गए बेटा? नाना जी के घर। ओके, अगला प्रश्न देखिए, रेलगाड़ी क्या देखने के बाद चल पड़ी? रेलगाड़ी क्या देखने के बाद चल पड़ी थी बेटा? हरी लालटेन। ओके, नाना जी की हवेली कैसी थी? हवेली मैंने आपको बताया था बेटा, हवेली होती है बहुत बड़ा घर। पहले गांव में बड़ी बड़ी हवेलियां हुआ करती थी। ठीक है, तो नाना जी की हवेली कैसी थी? बहुत बड़ी। सब मेले से क्या लेकर वापस आए? जब वो मेले से वापस आए थे तो वो क्या लेकर आए थे बेटा? सेब और केले। ओके, ये थी बेटा आपके प्रश्न उत्तर। आपने ये भी बेटा प्रैक्टिस करनी है कि आप खुद से इन प्रश्नों को पढ़ना सीखें, क्योंकि इन प्रश्नों में भी वही मात्राएं यूज हुई हैं जो मात्राएं हम कर चुके हैं। तो आपको प्रश्न पढ़ने में भी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, आप इजीली इन क्वेश्चंस को रीड कर सकते हो। ओके, इन क्वेश्चंस को पढ़कर आपने इनके उत्तर देने हैं। अब देखेंगे हम इसका अगला हेडिंग, सही कथन पर टिक का निशान लगाइए। नीचे बेटा आपको एक वाक्य दिया गया है और उस वाक्य के आपको तीन उत्तर दिए गए हैं। आपने ये फाइंड आउट करना है कि इन तीनों वाक्यों में से कौन सा वाक्य सही है। सिर्फ उसी वाक्य के आगे आप टिक लगाएंगे, बाकी दो के आगे चाहे आप क्रॉस लगा दीजिए चाहे उनको छोड़ दीजिए। देखिए हमारा क्या प्रश्न पूछा है इसमें, नाना जी ने सबसे कहा। नाना जी ने सबसे कहा। देखो, जब रमेश और रेखा नाना जी के घर से वापस आ रहे थे तो उनके नाना जी ने उनसे कुछ कहा था। अब आपने वही देखना है कि उनके नाना जी ने बच्चों से क्या कहा था। तो चलिए हम देखते हैं इनके आंसर। अगले साल तुम सब अपने मामा की शादी पर ज़रूर आना। ये है आपका फ़र्स्ट ऑप्शन। अगले साल तुम सब फिर मेला देखने देहरादून ज़रूर आना। अगला देखिए, अब खाना खाकर मेला देखने जाओ। अब आपने ये फाइंड आउट करना है बेटा कि इन तीनों में से कौन सा उत्तर सही है। अगर आपने अच्छे से लेसन की रीडिंग प्रैक्टिस की होगी तो आप इजीली इसका आंसर फाइंड आउट कर लोगे। ओके, ये आप खुद से सॉल्व करेंगे। अब देखिए इसका नेक्स्ट हेडिंग, हेडिंग नंबर तीन, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। यहाँ पर नीचे बेटा आपको कुछ वाक्य दिए गए हैं, उनमें कुछ खाली स्थान है और आपकी हेल्प के लिए यहाँ पे साइड पे आपको इनके दो दो उत्तर दिए गए हैं। आपने इनमें से देखना है कि कौन सा उत्तर सही है, उसको आपने यहाँ पर भरना है। तो देखिए, और एक बात बेटा, जब आप खाली स्थान भरेंगे, जो हिंदी की बेटा आप खाली स्थान भरते हो तो आपने शब्द को लाइन के नीचे लिखना होता है, और जब हम इंग्लिश में फिलअप करते हैं तो वहां पर हम लाइन के ऊपर लिखते हैं, मतलब कि लाइन को टच करवा के यहाँ पे, बट हिंदी आप लाइन के नीचे लिखेंगे। ओके, तो देखिए, रमेश और रेखा अपने डैश के साथ नाना जी के घर गए। यहाँ पर दो उत्तर हैं, माता पिता या फिर चाचा चाची। ओके, वे रेलगाड़ी से डैश गए, देहरादून या जूनागढ़। सबने डैश जी की पूजा की, गणेश या फिर हनुमान। नाना जी डैश रहते थे, केले या अकेले। मेले में डैश का खेल देखा, शेर या भालू। ओके, तो अब आपने बेटा खुद से पढ़कर इनके उत्तर फाइंड आउट करने हैं और फिर आपने इन खाली स्थान में उनको भरना है। ठीक है, आगे देखिए, आप सबने भी कोई ना कोई मेला जरूर देखा होगा अपनी कक्षा में। बताइए कि मेले में आपने क्या क्या देखा। ये बेटा आपकी स्पीकिंग स्किल के लिए है, मतलब कि आप अगर कभी किसी मेले पर गए होगे बेटा तो आपने ये बोलकर बताना है कि आपने मेले में क्या क्या देखा, आपने इसकी भी प्रैक्टिस करनी है। आगे देखिए, ए मात्रा के और नए शब्द। यहाँ पर बेटा ए मात्रा के कुछ शब्द दिए गए हैं, पहले मैं आपको एक बार इनको रीड करवा रही हूँ। देखिए, बे र बेर, दे ह रा दून देहरादून, ह वे हवेली, मे ह मा न मेहमान, मेला मेला, अकेले अकेले, रेशम रेशम, पटाखे पटाखे, पेड़े पेड़े, सवेरा सवेरा, झूले झूले, बेसन बेसन। तो ये थे बेटा आपके ए मात्रा के कुछ और नए शब्द। इनमें से कुछ शब्द ऐसे थे बेटा जो आपके पाठ के बीच में भी आएंगे, आए थे, और कुछ शब्द इसमें नहीं है। तो आपने इन शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करना है और इन शब्दों को बोल बोल कर भी देखना है। तो आज का आपका बेटा होमवर्क है कि आज आप इस पेज नंबर 21 का अच्छे से अभ्यास करेंगे। इसमें जो भी रिटर्न कार्य है, लिखने वाला काम है जो भी बेटा, उसको आप कंप्लीट करेंगे और जो रीडिंग का वर्क है बेटा उसको आप रीड करेंगे। ठीक है बेटा, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।